हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। राधे राधे एवरीवन। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि सावन के महीने में Parthiv shivling यानी मिट्टी के शिवलिंग बना के आप रोजाना पूजा कैसे कर सकते हैं। आप सब तो जानते ही हैं कि मिट्टी के शिवलिंग का पूजन करना शास्त्रों के अनुसार सबसे ज़्यादा फलदायी है और ये बहुत आसान भी है। तो देखिए हम क्या करेंगे, गमला ले लेंगे। आप चाहे तो पेड़ लगा हुआ गमला ले सकते हैं या कोई खाली गमले में मिट्टी भर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक गमला ले लिया है, गमले में मिट्टी भरी हुई है। अब हम सामग्री देख लेते हैं। तो हमें पूजा के लिए एक लोटा जल चाहिए होगा, साथ में हमें कच्चा दूध चाहिए है। इसके साथ ही तिलक करने के लिए हमें चंदन लेना है और चावल लेने हैं। साथ में ही हम एक देसी घी का दीपक और धूप ले लेंगे। इसके साथ ही हम वस्त्र स्वरूप समर्पित करने के लिए कलावा लेंगे और बेलपत्र हम ले लेंगे। बेलपत्र daily हमें पूजा में चढ़ाना है तो आप एक बार ही लाके फ्रिज में रख लीजिएगा। इसके साथ ही फोग के लिए कोई भी ऋतुफल ले लेंगे। ऋतुफल ना हो तो आप चीनी ले सकते हैं। दक्षिणा और फूल हम ले लेंगे। ये सारी सामग्री हम लेंगे। साथ में हमें मिट्टी चाहिए होगी क्योंकि हमें मिट्टी के शिवलिंग बनाने हैं। देखिए घर में कोई भी पौधा है उसके गमले में आप शिवलिंग बना के पूजा कर सकते हैं। सिर्फ तुलसी के गमले में हमें शिवलिंग नहीं बनाने, बाकी किसी भी गमले में आप शिवलिंग बना सकते हैं या आप खाली गमले को मिट्टी से भर के पूरा महीना इसमें भी शिवलिंग बना के पूजा कर सकते हैं। तो सबसे पहले जिस भी गमले में आप पूजा कर रहे हैं उसकी मिट्टी लेकर हम एक पिंडी बना लेंगे। पिंडी आकार में हमने यहाँ पर शिवलिंग को स्थापित कर लिया है। तो पिंडी बनाकर हम गमले के बीच में स्थापित कर लेंगे। अब ये शिवलिंग बन गए हैं। अब हमें पूजा शुरू करनी है। तो सबसे पहले हम जल चढ़ाएंगे। जल चढ़ाने के बाद फिर हम कच्चा दूध चढ़ाएंगे। दूध गर्म किया हुआ नहीं लेना है, कच्चा दूध हमें लेना है। इसके बाद फिर से हम जल चढ़ाएंगे, यानी शिव जी को तीन बार अभिषेक किया जाता है शिवलिंग का, तो हम अभिषेक कर देंगे। उसके बाद वस्त्र स्वरूप हम कलावा समर्पित कर देंगे, तो छोटा सा कलावा हम चढ़ा देंगे। चंदन से हम तिलक लगा देंगे। ध्यान रहे तिलक हमें चंदन से ही लगाना है या तो आप भस्म से लगा सकते हैं। उसके बाद हम चावल समर्पित कर देंगे और फिर हमें बेलपत्र समर्पित करना है। तो एक दो तीन चार पाँच जितने बेलपत्र हो सके आप उतने बेलपत्र समर्पित कर दीजिएगा। daily हमें बेलपत्र समर्पित करना है। फिर हम देसी घी का दीपक जला देंगे। और देखिए पूजा में अगर फूल है तो बहुत अच्छी बात है, आप फूल समर्पित कर दीजिएगा। किसी दिन फूल नहीं है तो कोई बात नहीं, बिना फूल के भी पूजा कर सकते हैं। तो जो भी फूल हो वो फूल समर्पित कर दें। उसके बाद हमें दक्षिणा समर्पित करनी है और फिर हम भोग समर्पित करेंगे। तो भोग में कोई भी ऋतुफल आप समर्पित कर सकते हैं। ऋतुफल ना हो तो आप चीनी का भोग लगा सकते हैं। उसके बाद धूप दीप हम दिखाएंगे और बहुत ही प्रेम पूर्वक हम भोलेनाथ की आरती करेंगे। तो यहाँ पर आरती कर लेंगे। आरती करने के बाद हाथ जोड़कर पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए प्रार्थना करेंगे। तो इस तरह से हमें रोजाना Parthiv shivling बना के पूजन करना है। पूजा के बाद जो आपने भोग चढ़ाया है वो घर के सब सदस्यों में प्रसाद के रूप में बांट दें। इसके साथ ही जो दक्षिणा आपने चढ़ाई है ये दक्षिणा आप रख लीजिएगा। पूरे एक महीने तक आप रोजाना दक्षिणा चढ़ाएंगे, सारी दक्षिणा इकट्ठे करके आप दान कर देना।
तो यहाँ पर मैंने दक्षिणा रख ली है। उसके बाद जब दीपक शांत हो जाएगा तब हमें जो शिवलिंग हमने बनाए हैं उनका विसर्जन कर देना है। तो दीपक शांत हो गया, उसके बाद हमें गमले में जल डालना है और जल डालकर हमें जो ये शिवलिंग जो बनाए हैं इनको विसर्जित कर देना है। जो मिट्टी है वो वापस मिट्टी में ही मिल जाएगी। तो इस तरह से शिवलिंग का विसर्जन हो जाएगा। फ्रेंड्स, शास्त्रों के अनुसार Parthiv shivling के अभिषेक का सबसे ज़्यादा महत्व होता है और Parthiv shivling का यानी मिट्टी के बने शिवलिंग का अगर आप अभिषेक करते हैं तो आपकी मनोकामना जल्दी पूर्ण होती है। तो इस सावन आप हो सके तो रोजाना Parthiv shivling बना के पूजन करें, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, विसर्जन का भी कोई झंझट नहीं होता है, दो चार मिनट में ही पूजा हो जाती है। लेकिन अगर आप रोजाना Parthiv shivling नहीं बना सकते हैं तो कम से कम सावन के सोमवार के दिन आप मिट्टी के बने हुए शिवलिंग का पूजन जरूर जरूर करें। Parthiv shivling की pratidin पूजा का ये सबसे सरल वीडियो है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना और अगर ये वीडियो पसंद आया हो, वीडियो आपके लिए थोड़ा बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, राधे राधे।